हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। सवाल था, कौन सा देश दो हज़ार चौबीस में प्रत्यक्ष सार्वभौमिक मताधिकार प्रदान करेगा? ऑप्शन थे सूडान, सोमालिया, इराक या फिर नाइजीरिया। तो सही जवाब था ऑप्शन बी सोमालिया। चलिए इसका विश्लेषण देखते हैं। सोमालिया दो हज़ार चौबीस तक एक व्यक्ति एक वोट लोकतंत्र स्थापित करने की दिशा में एक परिवर्तनकारी कदम उठाने जा रहा है। ये महत्वाकांक्षी योजना मौजूदा चुनावी ढांचे को बदलने और चुनौतियों का समाधान करने की कोशिश करती है। सोमालिया का दो हज़ार चौबीस तक प्रत्यक्ष लोकतंत्र का लक्ष्य अपने नागरिकों को सशक्त बनाने और चुनावी प्रक्रिया में उनकी सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए है। आपको बता दें कि सोमालिया में प्रत्यक्ष सार्वभौमिक मताधिकार की दिशा में पहला महत्वपूर्ण कदम दो हज़ार उन्नीस में उठाया गया। ये कदम इस देश की लोकतांत्रिक यात्रा में एक मील का पत्थर साबित हुआ, जिसने आगे के सुधारों की नींव रखी। नई प्रणाली के तहत पहले स्थानीय परिषद चुनाव तीस जून दो हज़ार चौबीस को होने वाले हैं। इसके बाद तीस नवंबर दो हज़ार चौबीस को बहुप्रतीक्षित क्षेत्रीय और राष्ट्रीय चुनाव होंगे। चलिए अब आज का पहला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक के काल में पुराना किला का निर्माण हुआ था? अकबर, शाहजहां, शेरशाह या फिर बाबर? तो जवाब है ऑप्शन सी शेरशाह। हाल ही में दिल्ली का पुराना किला महत्वपूर्ण पुरातात्विक खोजों का साक्षी रहा है, जो दिल्ली के प्राचीन इतिहास पर प्रकाश डालता है। यहाँ चल रही खुदाई से ऐतिहासिक कलाकृतियों का पता चला है, जो इस क्षेत्र के इतिहास के बारे में जानकारी प्रदान करता है। इन कलाकृतियों में चित्रित धूसर मृदभांड और मिट्टी के बर्तन शामिल हैं। प्राप्त कलाकृतियां बारह सौ ईसा पूर्व और छह सौ ईसा पूर्व के बीच की अवधि की हैं। ये मिट्टी के बर्तन पूर्व मौर्य युग की कलात्मक परंपराओं की झलक पेश करते हैं। पुराना किला भारतीय पौराणिक कथाओं में अत्यधिक महत्व रखता है। कई लोग इसे महाभारत में वर्णित इंद्रप्रस्थ का पौराणिक शहर मानते हैं। इस किले का निर्माण मूल रूप से शेरशाह सूरी द्वारा कराया गया था। बाद में मुगल सम्राट हुमायूं द्वारा इसका जीर्णोद्धार कराया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत में अभी तक कितने परिसीमन आयोग गठित हो चुके हैं? पांच, चार, तीन या फिर दो? तो सही जवाब है ऑप्शन बी चार। हाल ही में दक्षिणी राज्यों के कई राजनेता जनसंख्या के आधार पर निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के विरोध में आवाज उठा रहे हैं, जिसे वो अनुचित मानते हैं। परिसीमन का अर्थ है विधायी निकाय वाले देश या प्रांत में क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों की सीमाओं का निर्धारण करने की प्रक्रिया। परिसीमन आयोग अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ बावन में अधिनियमित किया गया था। आपको बता दें कि परिसीमन आयोग का गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और ये भारत निर्वाचन आयोग के सहयोग से कार्य करता है। उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर और दो हज़ार दो के अधिनियमों के आधार पर चार बार वर्ष उन्नीस सौ बावन, तिरसठ, उन्नीस सौ तिहत्तर और दो हज़ार दो में परिसीमन आयोगों का गठन किया गया है। अनुच्छेद बयासी के तहत संसद प्रत्येक जनगणना के बाद एक परिसीमन अधिनियम बनाती है। अनुच्छेद एक सौ सत्तर के तहत राज्यों को प्रत्येक जनगणना के बाद परिसीमन अधिनियम के अनुसार क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। वन्य जीवों का संरक्षण भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत आता है? मौलिक कर्तव्य, नीति निदेशक सिद्धांत, मौलिक अधिकार या फिर ए और बी दोनों। तो जवाब है ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर जंगली जानवरों और पौधों की विभिन्न प्रजातियों के संरक्षण के लिए एक कानूनी ढांचा प्रदान करता है। अब बात करें वन्य जीवों हेतु संवैधानिक प्रावधानों की, तो बयालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत वन एवं वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए जी में कहा गया है कि वनों और वन्य जीवों सहित प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसमें सुधार करना प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य होगा। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में अनुच्छेद अड़तालीस ए के अनुसार राज्य पर्यावरण की रक्षा एवं सुरक्षा और देश के वनों तथा वन्य जीवन की रक्षा करने का प्रयास करेगा। चलिए अगला प्रश्न, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, शंघाई, बीजिंग या फिर सिंगापुर? तो जवाब है ऑप्शन ए मनीला। एशियाई विकास बैंक ने हाल ही में भारत के लिए अपनी दो हज़ार तेईस सत्ताईस कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रैटेजी शुरू की है। भारत के लिए ए डी बी यानी एशियाई विकास बैंक की स्ट्रैटेजी तीन प्रमुख फोकस क्षेत्रों पर जोर देती है। इनमें शामिल है संरचनात्मक परिवर्तन और रोजगार सृजन में तेजी लाना, जलवायु लचीले विकास को बढ़ावा देना और गहरी सामाजिक और आर्थिक समावेशिता। ये नई रणनीति देश के विकास को गति देने और समावेशी विकास को बढ़ावा देने में प्रमुख क्षेत्रों पर केंद्रित है। अब बात करें एशियाई विकास बैंक यानी ए डी बी की, तो ये क्षेत्रीय विकास बैंक है। इसकी स्थापना उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। ए डी बी में कुल अड़सठ सदस्य शामिल हैं। भारत ए डी बी का एक संस्थापक सदस्य है। कुल सदस्यों में से उनचास सदस्य देश एशिया प्रशांत क्षेत्र से हैं, जबकि उन्नीस सदस्य अन्य क्षेत्रों से हैं। इसका उद्देश्य एशिया में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। गौरतलब है कि ए डी बी का मुख्यालय मनीला, फिलीपींस में है। चलिए नेक्स्ट सवाल, राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव अभयारण्य किन राज्यों में स्थित है? ए राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, बी हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, सी उत्तर प्रदेश, पंजाब और राजस्थान, या फिर डी मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य चंबल नदी पर राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के त्रिजंक्शन पर स्थित है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनासी में चंबल नदी की चार सौ पच्चीस किलोमीटर की लंबाई के साथ की गई थी। ये अभयारण्य विंध्यन पर्वत से शुरू होकर चंबल नदी तक फैला हुआ है। अभयारण्य प्राकृतिक रूप से रहने वाले घड़ियालों का घर है। ये घड़ियाल क्रिटिकली एंडेंजर्ड गंगा नदी डॉल्फिन एंडेंजर्ड और लाल मुकुट वाली छत वाले कछुए क्रिटिकली एंडेंजर्ड का घर है। ये प्रवासी पक्षियों की एक सौ अस्सी प्रजातियों और ताजे पानी की गंगा डॉल्फिन को भी आश्रय देता है। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य को इको सेंसिटिव जोन या पर्यावरण संवेदी क्षेत्र घोषित किया। इको सेंसिटिव जोन घोषित करने के कारण यहाँ रिसोर्ट्स, होटल या अन्य आवासीय और औद्योगिक गतिविधियों का निर्माण निषिद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कश्मीर में करेवा किस लिए जाने जाते हैं? सीढ़ीनुमा कृषि, जैविक कृषि, झूम कृषि या फिर केसर की खेती। तो सही जवाब है ऑप्शन डी, केसर की खेती। करेवा कश्मीर घाटी में पाए जाने वाले अत्यधिक उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी के भंडार हैं। कश्मीर में करेवा का अर्थ है ऊपर उठी हुई भूमि। करेवा में खेती की बात करें तो करेवा अत्यधिक उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी और बलुआ पत्थर जैसे अन्य तलछट से बने होते हैं। करेवा केसर, बादाम, सेब और अन्य नकदी फसलों की खेती के लिए सबसे उपयुक्त हैं। आपको बता दें कि करेवा कश्मीरी केसर के लिए सबसे अधिक प्रसिद्ध है। मई दो हज़ार बीस में कश्मीरी केसर के गहरे लाल रंग, उच्च सुगंध और स्वाद जैसी विशेषताओं के लिए इसे जी I tag दिया गया था। गौरतलब है कि कश्मीरी केसर तीन प्रकार का होता है, लच्छा केसर, मोंगरा केसर और गुच्छी केसर। चलिए अगला प्रश्न। हाल ही में किस देश में एक जलमग्न मिट्टी का ज्वालामुखी यानी सबमरीन मड वोल्केनो देखा गया है? इंडोनेशिया, इटली, नॉर्वे या फिर मेक्सिको? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, नॉर्वे। वैज्ञानिकों ने हाल ही में बेरेंट्स सागर में नॉर्वे के बेयर द्वीप के करीब एक जलमग्न मिट्टी के ज्वालामुखी को देखा है। इस ज्वालामुखी से निरंतर मीथेन गैस का उत्सर्जन हो रहा है। शोधकर्ताओं ने यह भी पता लगाया है कि ज्वालामुखी एक विशाल गड्ढे के अंदर स्थित था, जो संभवतः पिछले हिमयुग के अंत में एक विशाल विस्फोट द्वारा बना था। गौरतलब है कि एक जलमग्न मिट्टी का ज्वालामुखी पानी के नीचे की भूगर्भीय संरचना है। ये संरचना समुद्र तल से मीथेन जैसे गैस या तरल पदार्थ के लगातार निष्कासन के बाद बनती है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में या फिर उन्नीस सौ बाईस में? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ उन्नीस। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत इकतीस मई से दो जून दो हज़ार तेईस तक जिनेवा स्विट्जरलैंड स्थित I L O मुख्यालय में रोजगार कार्य समूह की तीसरी बैठक आयोजित की जा रही है। बात करें I L O यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की, तो इसकी स्थापना प्रथम विश्व युद्ध के बाद राष्ट्र संघ के लिए एक एजेंसी के रूप में की गई थी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में वर्साय की संधि द्वारा की गई थी। इसके संस्थापकों ने संगठन की स्थापना से पहले ही सामाजिक सोच और कार्यों में काफी प्रगति की थी। ये वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में संयुक्त राष्ट्र की पहली विशिष्ट एजेंसी बनी। I L O ने श्रम और मानवाधिकारों को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ग्रेट डिप्रेशन यानी उन्नीस सौ तीस के दशक के दौरान श्रम अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए इसने महत्वपूर्ण स्थान हासिल किया था। इसने विऔपनिवेशीकरण प्रक्रिया में और दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद पर जीत में अहम भूमिका निभाई। संगठन को उन्नीस सौ उनहत्तर में वर्गों के बीच शांति में सुधार के प्रयासों और श्रमिकों के लिए न्याय और निष्पक्ष कार्य को बढ़ावा देने के लिए नोबेल शांति पुरस्कार मिला। चलिए अब वक्त है अभ्यास प्रश्न का। नोट करिए, वैश्विक दासता सूचकांक दो हज़ार तेईस में कौन सा देश शीर्ष पर है? ऑप्शंस है ए उत्तर Korea, B Eritrea, C Saudi Arab या फिर डी तुर्की। तो सवाल के जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।